हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज मैं लाई हूँ Mango Phirni की रेसिपी। जी हाँ, ये रेसिपी बनाने में जितनी ही आसान है, खाने में उतनी ही ज़्यादा मज़ेदार है। अगर आप इसे एक बार बनाएंगे तो I am sure बच्चे से लेकर बड़े तक हर कोई इसे बार बार खाएगा। तो चलिए रेसिपी की शुरुआत करते हैं। यहाँ मैंने तीन बड़े चम्मच बासमती चावल लिए हैं, जिन्हें अच्छे से दो तीन पानी से वॉश करके हम 10 मिनट के लिए भिगो कर रख देंगे। 10 मिनट बाद इसका सारा पानी निकाल कर हमें अच्छे से इसे हल्का कोर्स ग्राइंड करके पीस लेना है। याद रखें कि इसका पेस्ट नहीं बनाना है, बस कोर्स ग्राइंड करना है। अब मैंने एक टोप में आधा लीटर दूध गर्म होने के लिए रख दिया है। अब दूध में जैसे ही उबाल आ जाएगा तो हम इसमें अपना चावल का पेस्ट ऐड कर देंगे। गैस को स्लो रखें और स्लो फ्लेम पर इसे थोड़ी देर चलाते रहें, वरना नीचे चावल चिपक सकते हैं। इस बात का ध्यान रखें। धीमी आंच पर चावलों को अच्छी तरह से पकने दें। और अब इसमें आधा कप शक्कर डालेंगे। दूध जितने अच्छी तरह से पकेगा, फिरनी का स्वाद उतना ही ज़्यादा यमी होगा। यहाँ मैंने एक कप मैंगो लिए हैं और इनका भी हमें पेस्ट बना लेना है। तो हमारा पेस्ट अब रेडी है। दूध को पकते हुए अभी पंद्रह मिनट हो चुके हैं। अभी इसे हमें थोड़ा और पकाना है, जब तक कि दूध एकदम थिक ना हो जाए और चावल अच्छे से ना पक जाएं। अब हम इसमें आधा चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे और मैंगो की प्यूरी जो हमने बनाई थी उसे भी हम ऐड कर देंगे। अच्छे से दूध को एक से दो मिनट और पकने देंगे। आप देख सकते हैं यहाँ दूध की थिकनेस कितनी अच्छी हुई है और ये बहुत ही यमी बना है। अब इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ये ठंडा हो जाए तो बस इसे बाउल में सर्व कीजिए। ठंडी ठंडी फिरनी खाने में बहुत ही ज़्यादा यमी लगती है। आप इसे बनाकर फ्रिज में भी रख सकते हैं। इसे हम डेकोरेट करेंगे कुछ ड्राई फ्रूट से। यहाँ मैं बादाम और पिस्ते का इस्तेमाल कर रही हूँ। लीजिए, तैयार है हमारी Mango Phirni. ऐसी और रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।